BPSC maker के इस नए एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। आज है 4 जून 2022 और आज के इस वीडियो में 4 जून 2022 से संबंधित बिहार करंट अफेयर्स और साथ ही राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं से करंट अफेयर्स के जितने भी प्रश्न बनेंगे, संबंधित सारी जानकारी यहाँ पर आपको विस्तार पूर्वक दी जाएगी। वैसी परीक्षाएं जो खास करके 2022 में बिहार में आयोजित होंगी, ऐसे परीक्षाओं के दृष्टिकोण से इस श्रृंखला के सारे वीडियो आपके लिए महत्वपूर्ण है, तो डेली बेसिस पर आप यहाँ पर अपनी तैयारी को बेहतर तरीके से कर सकते हैं। अब यहाँ पर हम आ चुके हैं पिछले वीडियो के प्रश्न पे, जो प्रश्न हमने आपको पिछले वीडियो में पूछा था। ये प्रश्न था कि हाल ही में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने किस जिले के करकटगढ़ जलप्रपात को इको टूरिज्म के रूप में विकसित करने का निर्णय लिया है। संबंधित सारी जानकारी यहाँ से हमने आपको दिया था और आपको बतलाया था करकटगढ़ जलप्रपात जो है ये बिहार के कैमूर जिले में है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर इस प्रश्न का हमारा सही उत्तर था। तो कोशिश कीजिए कि जो भी प्रश्न आप लोगों से पूछा जाता है उसे कमेंट बॉक्स में लिखें और विस्तार पूर्वक लिखें। अब यहाँ पर हम चलेंगे आज के इस वीडियो के पहले प्रश्न पे, लेकिन उससे पहले बता दूं कि हमारे जितने भी करंट अफेयर्स या फिर जितने भी हमारे स्टडी मटेरियल हैं, ऑनलाइन टेस्ट वगैरह हैं, सभी को आप BPSC maker ऐप के थ्रू एक्सेस कर सकते हैं। तमाम चीजें आपको BPSC maker ऐप पर ही मिलता है। हमारा जितना भी मटेरियल है, स्टडी मटेरियल्स, नोट वगैरह, वो सभी के सभी आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए BPSC maker ऐप के लिंक से प्राप्त कर सकते हैं। अब यहाँ पर हम चलेंगे आज के इस वीडियो के पहले प्रश्न पे। तो अब यहाँ पर हमारे आज की इस वीडियो का पहला प्रश्न है कि हाल ही में बिहार जाति आधारित गणना करने वाला है। अगर यह हो जाता है तो बिहार जाति आधारित गणना करने वाला देश यानी कि भारत का कौन सा राज्य बन जाएगा। सबसे पहले बता दूं कि यह प्रश्न बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे आप इंपॉर्टेंट प्रश्नों की श्रेणी में रखेंगे। इस प्रश्न का सही उत्तर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि दूसरा राज्य होगा भारत का जो जाति आधारित जनगणना करेगा। ये बातें अभी निकलकर सामने आई, इसको भी हाल ही में मंजूरी दिया गया है। तो यहाँ से जितने भी प्रश्न आपके exam में बनेंगे, संबंधित बिंदुओं को हमने यहाँ पर ऐड किया है। आपको बता दूं कि हाल ही में बिहार में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में सर्वदलीय बैठक में सर्वसम्मति से राज्य यानी कि बिहार में जाति आधारित गणना कराने का फैसला लिया गया है। और यहाँ पर जो भी बैठक आयोजित हुई थी इसमें कह सकते हैं बारह एजेंडों पर मोहर लगी थी, जिसमें ये सारी बातें निकल कर आई है कि बिहार में अब ये तय हो चुका है कि जाति आधारित जनगणना किया जाएगा। ये बातें बहुत दिनों से चल रही थी, हालांकि इसकी जानकारी हमने आपको पहले भी दिया था। आपको बता दूं कि ऐसी गणना करने वाला बिहार कर्नाटक के बाद दूसरा राज्य होगा। इस पॉइंट से आप यहाँ पर यह तात्पर्य निकाल सकते हैं कि इससे पहले जो मतलब कह सकते हैं पहला राज्य बना था जो जाति आधारित जाति आधारित जनगणना किया था, यह था कर्नाटक। ये यहाँ से ध्यान रखिए, कर्नाटक में जो जाति आधारित जनगणना हुआ था ये वर्ष 2014-15 में हुआ था और कर्नाटक सरकार के द्वारा इसे सामाजिक और आर्थिक सर्वे नाम दिया गया था। ये जानकारी यहाँ से ध्यान रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट ये पॉइंट हो सकता है बिहार के प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए। और इसी पहल को देखते हुए बिहार सरकार भी जाति आधारित गणना के साथ आर्थिक स्थिति का सर्वेक्षण भी करेगी और ये पूरी प्रक्रिया में करीब 9 महीनों का समय लगेगा। तकरीबन कह सकते हैं 2023 में ये तैयार होगा, मतलब 2023 तक ये प्रक्रिया समाप्त होगा। ये यहाँ से ध्यान रखिए। एक पॉइंट यहाँ पे हमने ये लिखा है कि वर्तमान में बिहार के मुख्य सचिव आमिर सुबहानी है, जो कि बिहार के कह सकते हैं सिवान जिले के रहने वाले हैं। तो वर्तमान में बिहार के मुख्य सचिव आमिर सुबहानी है। ये प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार exam में आपको इस तरह के प्रश्न पूछे गए हैं कि बिहार के मुख्य सचिव वर्तमान में कौन है, ये भी जानकारी ध्यान रखिए।
अब यहाँ पर हमारा अगला होगा दूसरा प्रश्न। ये प्रश्न है कि हाल ही में केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने बिहार राज्य के पथ निर्माण मंत्री के साथ मिलकर राज्य के कितने जिलों में आरओबी बनाने की मंजूरी दी है। अब यहाँ पर शब्द आया है आरओबी, अर्थात ये होता क्या है, इसकी जानकारी हम लोग बाद में देखेंगे, लेकिन यहाँ पे पहले बता दूं इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा ये होगा आठ जिलों में ये कह सकते हैं आरओबी का निर्माण किया जाएगा। कुल मिलाकर पंद्रह आरओबी बनेंगे। इसके बारे में आपको कंप्लीट जानकारी दे दूं कि हाल ही में केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने बिहार राज्य पथ निर्माण मंत्री नितिन नवीन के साथ मिलकर राज्य के कुल आठ जिलों में एक हजार एक सौ पचहत्तर दशमलव सात नौ करोड़ की लागत से पंद्रह रेलवे ओवर ब्रिज अर्थात आरओबी बनाने की मंजूरी दी है। ये यहाँ से ध्यान रखिए, कुल मिला के आठ जिलों में इसका निर्माण किया जाएगा आरओबी अर्थात रेलवे ओवर ब्रिज का, जबकि यहाँ पर आपको आठ जिलों के अंतर्गत ध्यान देना है पंद्रह रेलवे ओवर ब्रिज होगा। तो यहाँ से ये ध्यान रखिए, अभी हाल ही में इसको मंजूरी दिया गया है। बिहार राज्य के जो पथ निर्माण मंत्री है नितिन नवीन है, जबकि वहीं पर हम बात करें केंद्रीय सड़क परिवहन राजमार्ग मंत्री की तो नितिन गडकरी है। दोनों के नाम में पहला जो है लेटर ये नितिन है, ये ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पे हमने आगे इस परियोजना की चर्चा की है, तो इस परियोजना में राज्य का जो योगदान होगा यानी कि राज्य सरकार का या फिर कह सकते हैं जो राज्यांश होगा इस परियोजना में जो लागत होगी ये छह सौ उनहत्तर दशमलव दो तीन करोड़ का होगा, ये यहाँ से आपको ध्यान रखना है। अब यहाँ पर हम बात करें इन आठ जिलों की, तो आठ जिलों के अंतर्गत हम लोग ये भी जानेंगे किन किन जिलों में कितने आरओबी का निर्माण किया जाएगा। इन आठ जिलों में दरभंगा जहां पर चार, समस्तीपुर में एक, पूर्वी चंपारण में एक, मुजफ्फरपुर में दो, पश्चिमी चंपारण में दो, नवादा में एक, बेगूसराय में एक और कटिहार में तीन आरओबी अर्थात रेलवे ओवरब्रिज का निर्माण किया जाएगा। तो कुल मिला के आठ जिले इसमें शामिल हैं। अब यहाँ पर देखिए बात यह है रेलवे की, तो रेलवे के बारे में बिहार के दृष्टिकोण से अगर हम कुछ पॉइंट की बात करें तो बिहार में पूर्व मध्य रेलवे का मुख्यालय है बिहार के वैशाली जिले में। आपको जानकारी दे दूं कि पूर्व मध्य रेलवे भारत के 18 रेलवे जोनों में से एक है। वर्तमान में भारतीय रेलवे को 18 जोनों में बांटा गया है और इन 18 जोनों में से पूर्व मध्य रेलवे जो है ये बिहार में है और इसकी जो स्थापना हुई थी ये 8 सितंबर उन्नीस सौ छियानवे को हुई थी। इसका मुख्यालय हाजीपुर बिहार में है। हाजीपुर बिहार का एक शहर है। जबकि हम बात करें अगर ये किस जिले के अंतर्गत है तो आपको ध्यान रखना ये वैशाली जिले के अंतर्गत है और इसके अंतर्गत पांच रेल मंडल शामिल है। इन पांच रेल मंडल में सोनपुर, समस्तीपुर, दानापुर, मुगलसराय और धनबाद शामिल है। वर्तमान में अनुपम शर्मा पूर्व मध्य रेलवे अर्थात ईसीआर के महाप्रबंधक है। तो ये तमाम चीजें यहाँ से आपको ध्यान रखना है। और पूर्व मध्य रेलवे का ये यहाँ पर जो आप देख रहे हैं ये लोगो है। अगला होगा यहाँ पर हमारा तीसरा प्रश्न। ये प्रश्न भी बहुत महत्वपूर्ण है। ये प्रश्न कि हाल ही में नबीनगर थर्मल पावर प्लांट से 660 मेगावाट बिजली का उत्पादन शुरू हुआ है। बताएं कि यह प्लांट बिहार के किस जिले में स्थापित है। बहुत बहुत महत्वपूर्ण है। इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ई, यानी कि यहाँ पर किसी भी विकल्प में हमारा औरंगाबाद नहीं दिया है। एक्चुअली में जो पावर प्लांट स्थापित है बिहार के औरंगाबाद में स्थापित है। तो बात करें यहाँ पर इस प्रश्न के राइट विकल्प की, तो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ई, यानी कि इनमें से कोई नहीं।
आपको बता दूं कि हाल ही में नबीनगर थर्मल पावर प्लांट की तीसरी व अंतिम इकाई छह इकाई से 660 मेगावाट बिजली का उत्पादन शुरू हुआ है और यह राज्य के स्वामित्व वाली एनटीपीसी लिमिटेड की सहायक Nabinagar power generating company Aurangabad जिले में स्थापित है। यहाँ पर यह कह सकते हैं तीसरी और अंतिम इकाई से, यहाँ पर जो मतलब तीन इकाई से बिजली का उत्पादन होता है, उनमें से जो तीसरा इकाई का भी हाल ही में मतलब कह सकते हैं शुरुआत हुआ है, जिसके माध्यम से 660 मेगावाट बिजली का उत्पादन शुरू हुआ है। यहाँ से ये जानकारी ध्यान रखें। इससे पहला जो मतलब कह सकते हैं पहली और दूसरी यूनिट की बात करें तो पहली व दूसरी यूनिट का वाणिज्यिक परिचालन जो हुआ था ये 6 सितंबर 2019 और 23 जुलाई 2021 को केंद्रीय ऊर्जा मंत्री आर के सिंह के द्वारा किया गया था। तो अभी हाल ही में ये चर्चे में है, तीसरी यूनिट से बिजली का उत्पादन शुरू हुआ है, तो ऐसे में पहली और दूसरी यूनिट से संबंधित प्रश्न भी आपके exam में बन सकते हैं। और यहाँ पर एक पॉइंट आपको ये बता दूं कि वर्तमान में बिहार के जो ऊर्जा मंत्री है ये है विजेंद्र यादव, इसे भी नोट कर लीजिएगा। और यहाँ पे औरंगाबाद शब्द आया, औरंगाबाद बिहार में एक जिला है। तो भारत के दृष्टिकोण से अगर हम देखें तो पूरे भारत में औरंगाबाद नाम का दो जगह है, तो इनमें से एक तो बिहार में है, दूसरा महाराष्ट्र में है। तो ये जानकारी भी नोट कर लीजिए। और बिहार वाले मैप पर हम देखें औरंगाबाद की स्थिति को, ये कहाँ पर है, तो आप यहाँ पर देख पाएंगे ये औरंगाबाद है। बिहार वाले मैप पर इस तरह के प्रश्न आपके exam में बनेंगे कि औरंगाबाद जिले की सीमा कितने जिलों के साथ अपनी सीमा को साझा करता है। तो औरंगाबाद की बात करें तो कुल मिलाकर तीन जिले हैं जो कि औरंगाबाद के साथ सीमा साझा करते हैं। ये तीन जिलों में रोहतास, अरवल और गया है। ये जानकारी यहाँ से ध्यान रखिए। और औरंगाबाद की बात आई है तो औरंगाबाद पर हम ये भी बता दूं कि बिहार के नौ प्रमंडल में से किस प्रमंडल के अंतर्गत आता है। तो बिहार में एक प्रमंडल है मगध, जिसके अंतर्गत पांच जिले हैं। ये जिले हैं गया, औरंगाबाद, जहानाबाद, अरवल, नवादा और अरवल। और इसका जो हेडक्वार्टर अर्थात मुख्यालय है मगध प्रमंडल का, ये है गया में। तो ये सारे संबंधित जानकारी भी आपको नोट करना है। एक जानकारी ये भी आपको दे दूं कि बिहार के नौ प्रमंडल में से कुल अड़तीस जिले हैं, लेकिन अभी हाल ही में पटना जिला का एक मतलब क्षेत्र है, बाढ़ का क्षेत्र, जिसे कि बिहार का उनचालीसवां जिला बनाए जाने की घोषणा भी हाल ही में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा किया गया था। ये जानकारी भी आप लोग ध्यान रखिएगा। और नवीनतम जिले की बात करें तो अरवल जिला जो कि मगध प्रमंडल के अंतर्गत है, ये अब तक का मतलब कह सकते हैं नवीनतम जिला है बिहार का। अगला होगा यहाँ पर हमारा चौथा प्रश्न। ये प्रश्न के हाल ही में परम अनंत राष्ट्रीय कम, सुपर कंप्यूटिंग मिशन किस संस्थान द्वारा शुरू किया गया है? इस प्रश्न का सही उत्तर है आईआईटी गांधीनगर के द्वारा अभी हाल ही में इसकी शुरुआत की गई है। परम अनंत एक अत्याधुनिक सुपर कंप्यूटर है जिसे हाल ही में आईआईटी गांधीनगर द्वारा कमीशन किया गया है और यह इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय साथ ही विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग की एक संयुक्त पहल है, जिसके माध्यम से भी हाल ही में इसे आईआईटी गांधीनगर में कमीशन किया गया है। इससे कंप्यूटर की बात करें तो इस सुपर कंप्यूटर की उच्च क्षमता 838 लाख करोड़ प्रति सेकंड इसकी गणना है। ये यहाँ से ध्यान रखें, इसकी क्षमता की बात किया जाए, यह भी आपके exam में प्रश्न बनेंगे तो 838 लाख करोड़ गणना प्रति सेकंड इसकी क्षमता है। भारत के दृष्टिकोण से अगर हम सुपर कंप्यूटर की बात करें तो भारत के पास लगभग वर्तमान समय की बात करें तो 30 सुपर कंप्यूटर है और भारत के सबसे तेज सुपर कंप्यूटर का नाम है परम सिद्धि और विश्व के 500 सबसे सबसे शक्तिशाली सुपर कंप्यूटरों में इसे तिरसठवां स्थान मिला है परम सिद्धि को, जो कि वर्तमान में भारत का सबसे शक्तिशाली सुपर कंप्यूटर है। और अभी हाल ही में एक रिपोर्ट आया था, दो से तीन दिन पहले का रिपोर्ट है, हालांकि इसकी जानकारी हम लोग थोड़ी देर बाद देखेंगे। इसके अनुसार अगर हम बात करें तो अमेरिका के पास दुनिया का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर है जिसका नाम है फ्रंटियर, ये यहाँ से ध्यान रखिए। लेकिन इससे पहले जो रिकॉर्ड था ये जापान के एक सुपर कंप्यूटर है फुगोकू, इनके नाम ये रिकॉर्ड दर्ज था। लेकिन नवीनतम घोषणा के आधार पर, नवीनतम रिपोर्ट के आधार पर ये बातें निकलकर सामने आई कि अमेरिका का जो मतलब सुपर कंप्यूटर फ्रंटियर है ये दुनिया का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर है। अगला होगा हमारा यहाँ पर पांचवा प्रश्न। यह प्रश्न कि हाल ही में डेरन शेमी को सितारा ए पाकिस्तान पुरस्कार प्रदान किया गया है। डेरन शेमी किस देश के पूर्व क्रिकेट कप्तान हैं? तो सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि वेस्ट इंडीज। क्रिकेट से भी संबंधित प्रश्न exam में बनते हैं, तो इस तरह के जो इंपॉर्टेंट प्रश्न होंगे वो आपको ध्यान रखना। हालांकि इस प्रश्न को आप क्रिकेट के दृष्टिकोण से नहीं देख सकते हैं, बल्कि यहाँ पर यह प्रश्न इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि पाकिस्तान के द्वारा इसे सम्मानित किया गया, इन्हें सम्मानित किया गया डेरन शेमी को, जो कि वेस्ट इंडीज टीम के पूर्व कप्तान रह चुके हैं। आपको जानकारी दे दूं कि वेस्टइंडीज के पूर्व कप्तान डैरेन शेमी को एक समारोह के दौरान पाकिस्तान द्वारा सितारा ए पाकिस्तान पुरस्कार से सम्मानित किया गया। डैरेन शेमी को आप यहाँ पर इस इमेज में देखकर समझ रहे होंगे, आपको ये इमेज देखकर याद आ रहा होगा डैरेन शेमी कौन है। और यहाँ पे अगले पॉइंट में हमने ये लिखा कि यह पाकिस्तान द्वारा दिया जाने वाला तीसरा सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है। हालांकि इससे पहले अगर हम बात करें वर्ष 2020 की, तो मार्च 2020 में उन्हें पाकिस्तान का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार मिशन निशान ए पाकिस्तान से भी सम्मानित किया गया था। तो यहाँ से ये ध्यान रखिए, निशान ए पाकिस्तान पाकिस्तान का सबसे बड़ा कह सकते हैं यानी कि सर्वोच्च नागरिक सम्मान है, जबकि यहाँ पर जो भी सितारा ए पाकिस्तान से सम्मानित किया गया ये तीसरा सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। अगले पॉइंट में हमने ये जानकारी दिया है कि उन्हें पाकिस्तान के राष्ट्रपति आरिफ अलवी द्वारा मानद पाकिस्तानी नागरिकता से भी सम्मानित किया गया था और दो बार उनकी कप्तानी में वेस्टइंडीज टीम ने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीता है। तो ये सारी जानकारी जो आपके exam में बनेंगे संबंधित फैक्ट से नोट करते रहिए ये सारी चीज़ों को। अब देखिए यहाँ पर बात यही है पाकिस्तान की, तो पाकिस्तान के बारे में हमने कुछ जानकारी यहाँ पर ऐड किया है। आपको बता दूं कि पाकिस्तान भारत के पश्चिम में स्थित एक इस्लामिक गणराज्य है, यानी कि भारत के पश्चिम में स्थित है और ये पूर्ण रूप से इस्लामिक गणराज्य है। 21 करोड़ की आबादी के साथ दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी आबादी वाला ये देश है। पाकिस्तान में दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी मुस्लिम आबादी है, यानी कि सबसे दूसरी सबसे बड़ी मुस्लिम आबादी की बात करें तो ये पाकिस्तान में निवास करती है। जबकि वहीं पर अगर हम पहले स्थान की बात करें तो पूरे दुनिया में सबसे अधिक मुस्लिम आबादी जो है ये इंडोनेशिया में है। हमारा अगला पॉइंट है कि यह आठ लाख इक्यासी हजार नौ सौ तेरह वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला तैंतीसवां सबसे बड़ा देश है, यानी कि क्षेत्रफल की दृष्टि से पाकिस्तान पूरे विश्व का तैंतीसवां सबसे बड़ा देश है। पाकिस्तान का जन्म सन उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत के विभाजन के फलस्वरूप हुआ था। पाकिस्तान की राजधानी इस्लामाबाद है और सबसे बड़ा नगर पाकिस्तान का है कराची। राज्यभाषा यहाँ की जो यानी कि राष्ट्रभाषा जो है ये है उर्दू और वर्तमान राष्ट्रपति हैं आरिफ अलवी। और साथ ही बात करें हम नवीनतम प्रधानमंत्री की जो अभी हाल ही में बने हैं ये है शहबाज शरीफ। इससे पहले कह सकते हैं इमरान खान पाकिस्तान के प्रधानमंत्री थे। इस संबंधित जानकारी नोट कर लीजिए। अगला होगा हमारा यहाँ पर छठा प्रश्न। यह प्रश्न कि हाल ही में भारत और किस देश के बीच मिताली एक्सप्रेस ट्रेन की शुरुआत की गई है। बहुत इंपॉर्टेंट है ये प्रश्न। इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा मिताली एक्सप्रेस ट्रेन की शुरुआत अभी हाल ही में भारत और बांग्लादेश के बीच किया गया है। इनसे संबंधित कई सारे प्रश्न है exam में बनेंगे। आपको बता दूं कि हाल ही में भारत और पाकिस्तान के बीच संबंधों को और मजबूत करने हेतु मैत्री और बंधन के बाद यह तीसरी मिताली एक्सप्रेस ट्रेन की शुरुआत की गई है। इस पॉइंट में आपके बहुत सारे, अ, मतलब फैक्ट छुपे हुए हैं, यानी कि पहला जो मतलब भारत और, अ, बांग्लादेश के बीच ट्रेन चलाया गया था ये मैत्री ट्रेन था, उसके बाद दूसरा स्टार्ट हुआ बंधन, अभी हाल ही में ये तीसरा स्टार्ट हुआ है मिताली एक्सप्रेस। तो कुल मिलाकर आपको ध्यान रखना है, कुल मिलाकर वर्तमान समय में तीन ऐसे ट्रेन हैं जो कि भारत से बांग्लादेश के बीच सफर करती है। और यह ट्रेन की बात करें यानी कि मिताली एक्सप्रेस की बात करें तो यह ट्रेन पश्चिम बंगाल के न्यू जलपाईगुड़ी से बांग्लादेश की राजधानी ढाका के बीच शुरू होगी। ये यहाँ से ध्यान रखना है, पश्चिम बंगाल के न्यू जलपाईगुड़ी से बांग्लादेश की राजधानी ढाका के बीच चला जाएगी। और रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव द्वारा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से इसका उद्घाटन अभी हाल ही में किया गया है। अब यहाँ पे बात आई है बांग्लादेश की, तो बांग्लादेश के बारे में कुछ जानकारी है वो यहाँ पर आप लोग ध्यानपूर्वक देखिए। आपको बता दूं कि बांग्लादेश गणतंत्र दक्षिण जम्बू द्वीप का एक राष्ट्र है। जम्बू द्वीप शब्द यहाँ पर आया है तो सबसे पहले आपको ये जानकारी दे दूं कि भारत को प्राचीन समय में जम्बू द्वीप कहकर भी संबोधित किया जाता है। ऐसे तो भारत का बहुत सारा नाम है, जैसे कि इंडिया, हिंदुस्तान, आर्यावर्त, भारतवर्ष, रामभा भी कहा जाता है, कई जगहों पे आप लोग देखे होंगे। तो ऐसे में आपको यहाँ से ध्यान रखना, दक्षिण जम्बू द्वीप का एक राष्ट्र है बांग्लादेश, और इसकी जो सीमा रेखा ये उस समय निर्धारित हुई थी जब उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत के विभाजन के समय इसे पूर्वी पाकिस्तान के नाम से पाकिस्तान का पूर्वी भाग घोषित किया गया था। तभी जब ये बंटवारा हुआ था ये पाकिस्तान का हिस्सा था और इसे पाकिस्तान का पूर्वी भाग के रूप में इसका गठन किया गया था। बांग्लादेश की बात करें तो ये दुनिया का आठवां सबसे अधिक आबादी वाला देश है। और यहाँ की अगर हम बात करें राष्ट्रगान की तो अमार सोनार बांग्ला रविन्द्रनाथ टैगोर की जो कृति है ये कह सकते हैं बांग्लादेश का राष्ट्रगान है। बांग्लादेश की राजधानी है ढाका, जो कि बांग्लादेश का सबसे बड़ा नगर है। यहाँ का जो राजभाषा, राजभाषा ये है बांग्ला। और अगर हम बात करें राष्ट्रीय धर्म की तो राष्ट्रीय धर्म यहाँ की है मुस्लिम, जो कि लगभग कह सकते हैं नब्बे दशमलव पाँच प्रतिशत मुस्लिम आबादी यहाँ पर निवास करती है। वहीं पर अन्य धर्म के अनुयायियों की बात करें तो इसमें हिंदू, बौद्ध और ईसाई धर्म के लोग भी इसमें आंशिक तौर पर निवास करते हैं। वहीं पे बात करें प्रधानमंत्री की तो बांग्लादेश के प्रधानमंत्री शेख हसीना है, राष्ट्रपति अब्दुल हामिद। और बांग्लादेश की मुद्रा यानी कि करेंसी की बात करें तो टका यहाँ की करेंसी है। अगला होगा हमारा सातवां प्रश्न। ये प्रश्न है कि एशिया कप हॉकी में भारत को कौन सा पदक हासिल हुआ है? तो राइट आंसर होगा कांस्य पदक। कांस्य पदक जीतकर भारतीय हॉकी टीम ने, एशिया कप हॉकी टीम ने कह सकते हैं एक इतिहास रचा है। आपको यहाँ से कुछ जरूरी जानकारी याद रखना है कि भारत की युवा हॉकी टीम ने जापान को हराकर एशिया कप में कांस्य पदक जीत लिया है। हालांकि दक्षिण कोरिया ने फाइनल मुकाबले में मलेशिया को हराकर रिकॉर्ड पांचवीं बार एशिया कप खिताब जीता है। यहाँ सबके प्रश्न बनेंगे कि इस बार जो मतलब 2022 में एशिया कप हॉकी टूर्नामेंट आयोजित हुआ, इसका खिताब किस टीम ने जीता, यानी किस देश ने जीता। तो यहाँ से आपको ये ध्यान रखना, दक्षिण कोरिया ने फाइनल मुकाबले में मलेशिया को शिकस्त देकर रिकॉर्ड पांचवीं बार इस कप को अपने नाम किया है। अगर हम बात करें इस प्रतियोगिता की तो हॉकी एशिया कप 2022 का आयोजन इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता में किया गया था। यहाँ से इस तरह के भी प्रश्न नोट करने आपको। जो लोग नोट नहीं कर सकते हैं तो BPSC maker ऐप पर ये तमाम सुविधाएं उपलब्ध है, वहां पर आप डेली बेसिस पर ये सारे नोट प्राप्त करेंगे। इससे क्या होगा, आपके पास समय का अभाव जो है ये मतलब कह सकते हैं एक तरह से पूरी तरह से समाप्त हो जाएगा। नोट्स आपको बना बनाया मिलेगा, तो इसके माध्यम से आप तैयारी बेहतर तरीके से कर सकते हैं।
अब यहाँ पे हमारा अगला है आठवां प्रश्न। ये प्रश्न है कि हाल ही में सशस्त्र सीमा बल यानी कि एसएसबी का नया महानिदेशक किसे या फिर किन्हें नियुक्त किया गया है? तो इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा सुजोय लाल थाउसेन, अर्थात option number A S L Thaosen इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। इनका पूरा नाम भी आप लोग ध्यान कर, ध्यान रखिएगा और नोट कर लीजिएगा, सुजोय लाल थाउसेन इनका पूरा नाम है। आपको जानकारी दे दूं कि हाल ही में मध्य प्रदेश कैडर के 1988 बैच के भारतीय पुलिस सेवा के अधिकारी एस एल थाउसेन को सशस्त्र सीमा बल यानी कि एसएसबी का नया महानिदेशक नियुक्त किया गया है। ये जानकारी यहाँ से ध्यान रखें। और वर्तमान में अगर इनकी बात करें एस एल थाउसेन की, तो ये सीमा सुरक्षा बल यानी कि बीएसएफ के विशेष महानिदेशक के रूप में कार्यरत हैं, लेकिन अभी हाल ही में इन्हें नियुक्त किया गया एसएसबी के नए महानिदेशक के तौर पर। अब यहाँ पर अगले पॉइंट में हम बात करें सशस्त्र सीमा बल की, तो सशस्त्र सीमा बल नेपाल और भूटान के साथ देश की सीमाओं की रक्षा करता है, ये ध्यान रखिए। इसकी जो स्थापना हुई थी, इसकी स्थापना वर्ष उन्नीस में हुई थी और इसका वर्तमान मुख्यालय जो है ये नई दिल्ली में है। अगला होगा हमारा नवा प्रश्न। ये प्रश्न है कि हाल ही में जापान की फुगाकू को पछाड़कर दुनिया का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर कौन बन गया है? बहुत बहुत महत्वपूर्ण है। अभी हाल ही में एक मतलब कह सकते हैं डेटा जारी हुआ था जिसके माध्यम से यहाँ पर इस प्रश्न को हमने ऐड किया है। तो इस कंप्यूटर का नाम है फ्रंटियर, जो कि अमेरिका का सुपर कंप्यूटर है, जो कि दुनिया का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर के तौर पर यह रिकॉर्ड अपने नाम किया है। आपको जानकारी दे दूं कि जर्मनी द्वारा अनावरण किए गए दुनिया के सबसे शक्तिशाली सुपर कंप्यूटरों की टॉप 500 सूची के उनसठवें संस्करण के अनुसार यूएस का फ्रंटियर दुनिया का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर बन गया है। अभी हाल ही में जो मतलब कह सकते हैं एक सर्वे हुआ था, ये जर्मनी के द्वारा किया गया और यहाँ पर ये कह सकते हैं सुपर कंप्यूटर की दुनिया का ये उनसठवां संस्करण था, जिसमें अगर हम बात करें तो दुनिया के टॉप 500 की सूची में ये फ्रंटियर जो सुपर कंप्यूटर है अमेरिका का, ये दुनिया का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर के तौर पर रिकॉर्ड अपने नाम स्थापित किया है। ये ध्यान रखें। इससे पहले जो ये रिकॉर्ड था, इससे पहले ये रिकॉर्ड जो था ये जापान का सुपर कंप्यूटर फुगाकू के नाम दर्ज था। ये जानकारी यहाँ से ध्यान रखें। जबकि भारत के दृष्टिकोण से हम इस प्रश्न को देखें तो भारत का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर का नाम है परम सिद्धि, जो कि विश्व के तिरसठवें स्थान पर है। विश्व के 500 कंप्यूटरों की सूची में यानी कि टॉप जो 500 सुपर कंप्यूटर हैं उनमें अगर हम बात करें तो ये तिरसठवें स्थान पर है, जिनका नाम है परम सिद्धि। अगला होगा हमारा यहाँ पर दसवां प्रश्न। ये प्रश्न कि हाल ही में किस युवा महिला उद्यमी ने टाइम्स बिजनेस अवार्ड 2022 का खिताब जीता है? तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी यानी कि रश्मि साहू। आपको बता दूं कि पूर्वी भारत के अग्रणी खाद्य ब्रांड रुचि फूड लाइन और उड़ीसा की नंबर वन मसाला कंपनी के निदेशक रश्मि साहू को टाइम्स बिजनेस अवार्ड 2022 प्रदान किया गया है। आप यहां पर इस इमेज में देख सकते हैं, उन्हें यह पुरस्कार प्रसिद्ध बॉलीवुड अभिनेता और सामाजिक कार्यकर्ता सोनू सूद के द्वारा दिया गया और यह पुरस्कार पूर्वी भारत के अग्रणी रेडी टू ईट ब्रांड की श्रेणी में दिया गया है। ये श्रेणी को आप यहाँ से ध्यान रखें किस श्रेणी में यह पुरस्कार दिया गया, तो यह पुरस्कार दिया गया ready to ready to eat brand की श्रेणी में इस पुरस्कार यानी कि जो मतलब कह सकते हैं टाइम्स बिजनेस अवार्ड 2022 प्रदान किया गया। अगला होगा हमारा ग्यारहवां प्रश्न। ये प्रश्न है कि हाल ही में किस भारतीय क्रिकेटर को बीसवें वर्ष के लिए यूनिसेफ के सद्भावना राजदूत के रूप में चुना गया है? तो क्रिकेट के भगवान सचिन तेंदुलकर को इसके लिए चुना गया है। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी।
आपको बता दूं कि सचिन तेंदुलकर को संयुक्त राष्ट्र बाल कोष यानी कि यूनिसेफ के सद्भावना राजदूत के रूप में रिकॉर्ड 20वें वर्ष के लिए नामित किया गया है। ये यहाँ से ध्यान रखिए। यूनिसेफ की बात करें तो इसका मुख्यालय न्यूयॉर्क अमेरिका में है। यूनिसेफ की प्रमुख कैथरीन एम रसेल हैं और यूनिसेफ की स्थापना जो हुई थी ये 11 दिसंबर 1946 को हुई थी। अब यहाँ पर बात है सचिन तेंदुलकर की, तो सचिन तेंदुलकर क्रिकेट से संबंधित है और क्रिकेट की बात है तो क्रिकेट की जो सर्वोच्च संस्था है आईसीसी। आईसीसी का जो पूरा नाम होता है ये होता है इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, ये ध्यान रखिए। आईसीसी का जो सिद्धांत यानी कि मोटो है ये अच्छाई के लिए क्रिकेट है। आईसीसी का स्थापना 15 जून 1909 को हुआ था। इसका मुख्यालय दुबई संयुक्त अरब अमीरात में है। वर्तमान में आईसीसी के 106 सदस्य देश हैं और आधिकारिक भाषा अंग्रेजी है। आईसीसी के जो चेयरमैन ये इमरान ख्वाजा है जो कि पाकिस्तान के हैं। किसी भी मतलब संस्था में अगर हम बात करें चेयरमैन का जो पद होता है ये सर्वोच्च पद होता है। तो ऐसे में भी हाल ही में इमरान ख्वाजा पाकिस्तान के जो हैं ये चेयरमैन के तौर पर नियुक्त हुए हैं। और वहीं पे सीईओ की बात करें तो आईसीसी के सीईओ हैं जोफ एलार्डिस और ये ऑस्ट्रेलिया के हैं। इससे पहले यानी कि जोफ एलार्डिस से पहले आईसीसी के सीईओ थे मनु साहनी जो कि भारत के थे, उन्होंने अपने पद से इस्तीफा दिया था। अगला होगा हमारा यहाँ पर बारहवां प्रश्न। ये प्रश्न के हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री बसव राज बोम्मई ने आयु ऐप लॉन्च किया है? तो इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि कर्नाटक के मुख्यमंत्री बसवराज बोम्मई ने भी हाल ही में आयु ऐप लॉन्च किया है। आपको बता दूं कि हाल ही में कर्नाटक के मुख्यमंत्री बसवराज बोम्मई ने योग और ध्यान के माध्यम से चीरकालिक या फिर पुरानी बीमारियों और जीवन शैली संबंधित विकारों को दूर करने और उन्हें ठीक करने मदद के लिए एक नया स्वास्थ्य और कल्याण ऐप आयु ऐप लॉन्च किया है, जो कि आपको ध्यान रखना कर्नाटक सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया, कर्नाटक के मुख्यमंत्री बसवराज बोम्मई के द्वारा। अब यहाँ पर हम चलेंगे आज के इस वीडियो के प्रश्न की ओर। आज के इस वीडियो के प्रश्न पे जाने से पहले बता दूं कि जो लोग सड़सठवीं BPSC exam की तैयारी में लगे हैं तो हमारे कोर्स के तहत BPSC maker ऐप पर जो भी हमारे मटेरियल है आप लोग भरपूर लाभ उठाइए। यहाँ से आपकी तैयारी बेहतर तरीके से होगी और जो हमारा ऑनलाइन टेस्ट series है इसके माध्यम से आप यहाँ पर ऑनलाइन टेस्ट में पार्टिसिपेट कर पाएंगे, अपनी तैयारी का सही तरीके से आकलन कर पाएंगे, आपकी तैयारी किस आधार पर हुई है। और साथ साथ यहाँ जो आपको PDF मिलेगा वो आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होगा। तो बहुत सारे स्टडी मटेरियल, बहुत सारे नोट्स वगैरह हैं, यहाँ से आप प्राप्त कर सकते हैं BPSC maker ऐप के थ्रू। अब यहाँ पर आज के इस वीडियो का हमारा प्रश्न है कि वित्तीय वर्ष 2021-22 में कौन सा देश चीन को पछाड़कर भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार बन गया है? बहुत बहुत महत्वपूर्ण है, इसकी जानकारी हालांकि हमने आपको पहले भी दिया है। बताएं इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा। आप चाहें तो यहाँ पर इसे विस्तार पूर्वक लिख सकते हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे next वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।